Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में बनाएंगे न्यूट्रल जेल, जिसे मीटर ग्लेज भी कहा जाता है। आजकल ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में भी चल रहा है, केक पे सजाते हैं। तो इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे कढ़ाई और एक टेबलस्पून हम यहाँ पे लेंगे कॉर्नस्टार्च और दो टेबलस्पून हम यहाँ पे चीनी का इस्तेमाल करेंगे। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स और सिर्फ दो से तीन मिनट में बनके रेडी हो जाएगा। और एक कप हम यहाँ पे पानी का इस्तेमाल करेंगे। अब इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को जो है हम सबसे पहले अच्छे से नीचे ही बिना गैस पे चढ़ाए ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये फ्रेंड्स इतना सा जेल जो है मार्केट में हंड्रेड रुपीज़ में मिलता है, आपका मात्र दस रुपये के अंदर ही बन के रेडी हो जाएगा। इसे आप 10 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमने इसे गैस पे चढ़ा दिया है। तो गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए हम इसे ट्रांसपेरेंट होने तक, थोड़ा सा थिक होने तक पकाएंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल प्रेस कीजिए ताकि इस टाइप की इजी इजी और बहुत ही यूज़फुल रेसिपी हम शेयर करते रहेंगे तो उसका मैसेज आपको मिलता रहेगा। तो ये देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुका है और इसे आप जितना थिक रखना चाहते हैं ये आप पे डिपेंड करता है। तो मैं इसे इतना ही रखूँगी क्योंकि ये ठंडा होने के बाद भी ठीक होगा। तो मार्केट में फ्रेंड्स बहुत ही महंगे मिलते हैं, ये बहुत ही सस्ते में आपका घर पे बन के रेडी भी हो जाएगा और बनाने में भी ना तो ज़्यादा मेहनत है और ना ही ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स है। इतनी इजी रेसिपी और इतनी कम बजट वाली रेसिपी बनाने बताने के बावजूद भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। अब हम क्या करेंगे ना, हमें जितने टाइप के कलर्स चाहिए उतने टाइप के कलर हम इसमें ऐड कर सकते हैं। तो एक को जो है मैं ऐसे ही नॉर्मल रखूँगी क्योंकि जब भी हम केक बनाएंगे उस टाइम पे हम इसके अंदर कलर ऐड करके केक को सजा सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे एक केक आपको सजा के भी बता देती हूँ। तो इतने से बाउल के अंदर मैंने जो है ये न्यूट्रल जेल ले लिया है। इसके अंदर मैंने रेड फूड कलर डाल दिया है और इसे मैं जो है अच्छे से मिक्स कर दूंगी। इसकी कंसिस्टेंसी फ्रेंड्स आप देख रहे हैं, जैसे कि हमने बताया अगर आप थिक रखना चाहते हैं तो इससे ज़्यादा थिक हो जाए तो इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे दो तरीके से स्टोर कर सकते हैं, या एक तो आप कलर कलर वाले ऐड करके छोटे छोटे बाउल में फिर आप पाइपिंग बैग में भर के रख सकते हैं, या फिर इस टाइप के एक एयर टाइट कंटेनर में डाल के स्टोर कर सकते हैं 10 से 15 दिन के लिए फ्रिज में। तो अब हम आपको आइसिंग करके भी बता देते हैं कि भाई इसकी आइसिंग कैसी रहती है। तो ये देखिए, ये जो नॉर्मल है इसे हम फ्रिज में रख देंगे। जब भी केक सजाएंगे जो कलर पसंद है उसे डालेंगे और केक को सजा लेंगे। ये देखिए केक।
के रेडी कर दिया है। बहुत सारे केक की रेसिपी भी हमारे चैनल में अपलोड कर रखी है, बहुत ही सिंपल वे में बनाना बताते हैं, तो आप वो भी प्लेलिस्ट में जाके जो है देख सकते हैं। अब हम इसे धीरे से पैलेट नाइफ से इस तरह से घुमा के इवनली इसके ऊपर फैला देंगे। तो ये लीजिए, बहुत ही झटपट शानदार हमारे केक जो है रेडी हो चुका है। बिना केमिकल के, बिना कोई भी इसमें एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स डाले हमने ये जेल जो है घर पे बना लिया है। तो आप भी बनाइए और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर कीजिए और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नई रेसिपी में।